जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे दोस्तों एक ऐसे उपाय के बारे में जिस उपाय को कर लिया आपने तो आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। जी हाँ दोस्तों, वो इतना पावरफुल उपाय है जिसके प्रयोग मात्र से आप अपने जीवन में उतने पराक्रमी बन सकते हैं, इतने भाग्यशाली बन सकते हैं कि कोई भी इंसान आपको नीचा नहीं दिखा सकता, आपको कोई सफल होने से रोक नहीं सकता। तो आप इतने मजबूत हो जाएंगे, इतने पॉजिटिव हो जाएंगे, ताकतवर हो जाएंगे कि हर स्थिति से, हर परिस्थिति से, कठिनाइयों से लड़ने की ताकत आप में आ जाएगी। इतनी पॉजिटिविटी आ जाएगी कि जो इंसान आपके दायरे में आएगा वो इंसान भी आपके साथ खुशी महसूस करेगा। आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर नहीं होगी। ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत और उत्साह से आप अपने कर्म को करेंगे, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ाएंगे, नई नई अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी। उन अपॉर्चुनिटी का प्रयोग करके आप अपने जीवन के लक्ष्य को तुरंत प्राप्त कर पाएंगे। कि लव लाइफ में भी ये आपको बहुत सहयोग करेगा, आपको धैर्य देगा, समझदारी देगा, ताकि आप अपने लव लाइफ को बहुत धैर्य से संभाल सकें और अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिता सकें। संबंधों में संतुष्टि और आनंद की स्थिति पैदा करता है ये उपाय। दोस्तों, इस उपाय के बाद आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा क्योंकि आप अपने हेल्थ पे, अपने शरीर पर ध्यान देंगे। दोस्तों, वो कौन सा उपाय है जिसे करने मात्र से आप अपने जीवन में इन सारे फायदों को उठा सकते हैं? तो दोस्तों, वो जानने के लिए मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि इस तरह की जानकारी मैं हमेशा अपने चैनल पर लाती हूँ जो आपको छोटे-छोटे उपाय जो आपको देते हैं बड़ी-बड़ी खुशियाँ। तो ये जानते हैं दोस्तों कौन सा ऐसा उपाय जिसे करने के बाद आपके जीवन के हर क्षेत्र में आपको उन्नति और सफलता मिलेगी। दोस्तों, हमारे जीवन में ग्रहों का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, ये तो आपको पता ही है, और उसमें सबसे ज़्यादा अगर इंसान डरता है तो वो ग्रह है शनि। लेकिन आप ये भी जान लें कि जब शनि आपके मजबूत होते हैं तो रंक से राजा बनाते हैं, आपको पराक्रमी बनाते हैं। अगर शनि मजबूत होते हैं तो मैंने जो भी चीज़ें बताई वो सारी चीज़ें स्वतः ही आपके जीवन में आने लगती हैं। आपको आपके कर्मों का फल देते हैं शनि। शनि डराते नहीं, आपको समर्थ बनाते हैं। तो ऐसे दो उपाय आज मैं बताऊंगी जिसको करने के बाद आपके शनि बहुत मजबूत हो जाएंगे और उसके बाद आपके जीवन में सारी सफलताएं आएंगी जो आपके जीवन को बहुत तेजी से आपके लक्ष्य की प्राप्ति की ओर ले जाएगी। मन में घबराहट नहीं रहती, अचानक धन लाभ हो सकता है। आपके जीवन में हमेशा आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। जिसकी कुंडली में शनि मजबूत होते हैं वो न्यायप्रिय होते हैं, लंबी आयु होती है, कूटनीतिज्ञ होते हैं। शनि आपके कैरियर को ऊंचाइयों तक ले जाते हैं, तो शनि आपको वो सब कुछ देते हैं जो जीवन में बहुत ज़रूरी है। इसलिए शनि का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। तो आपको करना क्या है? आपको करना ये है दोस्तों कि शनिवार के दिन आप एक मिट्टी का पात्र ले लें, उस मिट्टी के पात्र में गंगा जल भर लें। अगर गंगा जल थोड़ा है तो आप पहले जल भर लें, उसके बाद उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें। आप उसमें शुद्ध गाय का दूध डाल दें थोड़ा सा। आपको उस मिट्टी के पात्र में थोड़ा जल ले लें, थोड़ा उसमें गंगा जल डाल दें, थोड़ा दू कच्चा दूध डाल दें, चीनी डाल दें, काला तिल डाल दें और उसके बाद वो पूरा भर दें मिट्टी का पात्र। उसके बाद उसे सामने रखकर ये मंत्र 108 टाइम पढ़ें। ये करना है आपको, या तो सूर्यास्त में कर सकते हैं, सूर्यास्त के बाद, या फिर सूर्योदय के पहले आपको ये शनिवार के दिन करना है। और वहीं बैठकर 108 टाइम इस मंत्र का जाप करें दोस्तों। शनि भगवान को याद करते हुए उनकी कृपा प्राप्ति के लिए आप इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है दोस्तों, आम प्रीम प्रोम सह शनै नमः। ये इस मंत्र का 108 टाइम आपको पूरे विश्वास के साथ धीरे धीरे जाप करना है। ये नहीं कि जल्दी जल्दी बोल के बस मंत्रों का जाप खत्म कर लिया। पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ इस मंत्र का आप जाप करें। के बाद इस पात्र को ले जाकर पीपल के जड़ में अर्पित कर दें। पश्चिम दिशा की ओर मुख करके आपको उसे अर्पित करना है। ये क्रिया आपको करनी है लगातार नौ शनिवार। ऐसा करने से आपका शनि बेहद मजबूत हो जाएगा। दोस्तों, शनि रुष्ट हैं तो प्रसन्न हो जाएंगे। आपकी कुंडली में शनि मजबूत हैं तो और अच्छा फल देंगे, और नहीं दे रहे हैं अच्छा फल तो आपको ये क्रिया करना ही चाहिए। धीरे धीरे आपके चारों तरफ चीज़ें बदलने लगी हैं। कर्मों को अच्छा रखें, क्योंकि शनि कर्मों का फल देते हैं, इसलिए कर्म हमेशा आप अपने अच्छा रखें। आप देखिए दोस्तों, दूसरा उपाय है, एक लोहे का छल्ला बनवा लें और उसे आप अपने ये मध्यमा उंगली में, दाहिने हाथ के मध्यमा उंगली में शनिवार के दिन मंत्रों का जाप जब आपका हो जाता है, जो मंत्र मैंने अभी आपको बताया उस मंत्र का जाप कर लें। उस अंगूठी को आप गंगा जल से, कच्चे दूध से धो लें, मंत्रों से अभिमंत्रित कर दें और उस पर लाल पुष्प और अच्छा चढ़ा दें और उसके बाद आप उसे धारण कर लें। ये अंगूठी आपको हर बुरी चीज़ से बचाएगी, आपके स्वास्थ्य को अच्छा रखेगी। आपको अगर शनि कमज़ोर होते हैं तो कई बार ऐसा देखा गया है कि बार-बार किसी मुसीबत में फंस जाते हैं लोग, वाद विवाद में फंस जाते हैं लोग। ऐसी परिस्थितियों से ही आपको दूर रखेगी। इसीलिए इस लोहे की अंगूठी को हमेशा धारण करके रखें। इसे करके देखें दोस्तों, बहुत ही पावरफुल है ये दोनों उपाय, दोनों में से कोई एक भी आप कर सकते हैं। उपायों को करने के बाद आप इतने खतरनाक हो जाएंगे कि कोई भी आपको हल्के में नहीं ले पाएगा दोस्तों, इतना याद रखिए। तो ज़रूर करके देखिए, शनि का उपाय आपको इतना मजबूती देगा, आपके जीवन में इतना मजबूत आधार देगा कि आप अपने जीवन में हर सफल लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे।
तो आज की जानकारी यहीं तक दोस्तों, आशा करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगली वीडियो में फिर मिलूंगी ऐसे ही किसी विशेष जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.